हेलो दोस्तों, welcome back. 100 days communication challenge के आठवें दिन में आपका स्वागत है। अगर आपने पहले सातों वीडियोस नहीं देखे हैं तो चैनल पर प्लेलिस्ट बनाया है, वहाँ जाकर देख सकते हैं। तो आज जिस टॉपिक पे मैं अपनी कम्युनिकेशन को जोर देने वाला हूँ वो टॉपिक है friendship, मतलब दोस्ती। friendship एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है बिकॉज़ दुनिया के सारे लोगों के पास दोस्त हैं। I am sure आप ये वीडियो देख रहे होंगे, आपके पास भी दोस्त होंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं एक स्टोरी से जो बहुत ही पावरफुल लर्निंग से भरी हुई है। तो दो दोस्त एक बार कहीं घूमने के लिए जाते हैं, तो दोनों दोस्तों के बीच बहस हो जाती है। तो एक दोस्त दूसरे दोस्त को थप्पड़ मार देता है। तो जो दोस्त को थप्पड़ पड़ती है वो एक सैंड यानी बालू पे लिखता है कि आज मेरे दोस्त ने मुझे थप्पड़ मारा। फिर दोनों घूमते घूमते चले जाते हैं किसी पहाड़ी इलाके में, और जिस दोस्त ने थप्पड़ खाया था वो दोस्त फंस जाता है मुश्किल में। तो जिसने थप्पड़ मारा था वो आकर अपने दोस्त को बचाता है, और जो दोस्त ने थप्पड़ खाया था वो एक पत्थर पे लिखता है कि आज मेरे दोस्त ने मेरी जान बचाई। तो जिसने उसकी जान बचाई और जिसने थप्पड़ मारा था उसे, उसने उसे बोला कि जब मैंने तुम्हें थप्पड़ मारा तो तुमने सैंड यानी बालू पे लिखा कि मेरे दोस्त ने मुझे थप्पड़ मारा, और जब मैंने तुम्हारी जान बचाई तो तुमने पत्थर पे लिखा, ऐसा क्यों? उसका जवाब सुनिएगा दोस्तों, आपको एक बहुत बड़ी लर्निंग मिलेगी। उसका जवाब क्या है? उसका जवाब ये है कि जब मेरे दोस्त ने मुझे थप्पड़ मारा तो मैंने बालू पे इसलिए लिखा ताकि एक हवा का झोंका आए और मेरे दोस्त की जो कमी है, जो बुराई है, उसको मिटा दे। और मैंने पत्थर पे ये इसलिए लिखा ताकि कोई भी हवा का झोंका, कोई भी तूफ़ान आए तो पत्थर पे मेरे दोस्त की अच्छाई को मिटा ना सके। ये कितनी पावरफुल और गज़ब की लर्निंग है। हम सब लोग हम सब लोगों को इस पर गौर करना चाहिए। उस आदमी ने बेसिकली ये किया कि अपने दोस्त की जो बुराई थी उसको ऐसी जगह पे लिखा जहाँ पे आसानी से मिटाया जा सकता है। अपने दोस्त के जो खराबी को उसने लिखा ऐसी जगह पे जहाँ पे आसानी से मिटाया जा सकता है, बट अपने दोस्त की जो अच्छाई को लिखा ऐसी जगह पे जहाँ पे मिटाया नहीं जा सकता।
क्या हम लोग ऐसा करते हैं और क्या हम लोगों को ऐसा करना चाहिए? ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है। मुझे नहीं लगता कि आज के ज़माने में ऐसी किसी की दोस्ती होती है, और होती भी है तो बहुत कम लोगों की होती है। बट दोस्ती एक ऐसी रिश्तेदारी है जो ना ही खून से बनती है और ना ही रिश्तेदारों से बनती है, बल्कि दोस्ती दिल से बनती है, दिल से आती है। You know, जब आप दोस्ती को दिल से निभाते हो तो वो होती है असली सच्ची दोस्ती। बिकॉज दोस्त आप किसे बनाते हैं? एक अनजान आदमी को जिसे आप नहीं जानते और उसे एक दिल में जगह देते हैं, ये होती है असली दोस्ती। तो मुझे आप लोग कमेंट्स में ये बताएंगे कि आपके कितने सच्चे दोस्त हैं और आप कैसे दोस्ती निभाते हो, आपके दोस्ती निभाने का तरीका कैसा है। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताएं, और मेरी इस हंड्रेड डेज़ के जर्नी को सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much.